नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने
Redmi Note 9S.
पर DSLR camera setting कैसे कर सकते हैं। ठीक है, तो दोस्तों यहाँ पर DSLR कैमरा पर होते क्या क्या है वो आप पहले जान लीजिएगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर समझिएगा कि आपको सेटिंग किस प्रकार से करना है, कैसे आपको DSLR camera का व्यू मिलेगा आपके फ़ोटोज़ पर। ठीक है, तो आज के इस वीडियो पर हम यही चीज़ बात करने वाले हैं। तो दोस्तों अगर आपको भी जानना है कैसे ये सेटिंग आप कर सकते हैं पॉसिबली वाइज, तो आप वीडियो को पूरा जरूर देखना। वीडियो शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके bell icon को क्लिक जरूर कर लेना। यदि आपको ऑनलाइन पैसा कमाना है तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा। किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें Twitter पर फॉलो करके मैसेज जरूर करें। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले तो दोस्तों यहाँ पर मैं अपना कैमरा को ओपन कर लेता हूँ और यहाँ पर दोस्तों मैं आपको सेटिंग बता देता हूँ। ठीक है, तो यहाँ पर दोस्तों मैं अपने एक दूसरे मोबाइल पर जो है व्यू ले रहा हूँ फ़ोन का। ठीक है, तो दूसरे जो मोबाइल है उसका व्यू ले रहा हूँ। तो यहाँ पे दोस्तों आपको सबसे पहले तो करना क्या है, आप पोर्ट्रेट मोड को सेलेक्ट कीजिए। और दोस्तों DSLR पे होता क्या है, बैकग्राउंड ब्लर होते हैं, कैमरा क्वालिटी अच्छे होते हैं, कैमरा का फोकस अच्छा रहता है। ठीक है, तो वो होते हैं DSLR camera settings. और दोस्तों ऐसा नहीं है कि सभी डिवाइस, सभी DSLR पे की कैमरा के बैकग्राउंड जो है ब्लरी होते हैं, ऐसा नहीं है। वो दोस्तों सेटिंग की वजह से ऐसा, ऐसा होते हैं। तो अगर आप सेटिंग करते हैं DSLR पर तो दोस्तों आपको ब्लर बैकग्राउंड मिल जाते हैं। ठीक उसी तरह आपको अगर ब्लर बैकग्राउंड चाहिए DSLR camera के सेटिंग के साथ तो आपको ये पोर्ट्रेट मोड सेलेक्ट करना होगा, क्योंकि दोस्तों पोर्ट्रेट मोड ऐसा मोड है जो कि आपको बैकग्राउंड ब्लर में ही दिखाई देगा। आपको बस टैप करना है अपने फ़ोटो के ऊपर में और फोकस करवा देना है। ठीक है, आप देख सकते हैं जैसे कि ये पिक्चर जो यहाँ पर दिखाई दे रहा है ये भी एक DSLR से लिया गया है। तो ठीक इसी तरह से आपका पिक्चर यहाँ पर निकलेगा। ठीक है, सबसे पहले तो आपको ये सेटिंग पोर्ट्रेट मोड पे डालना है। उसके बाद आपका जो यहाँ पर AI system है उसको ऑन कर लेना है। ठीक है, AI camera को ऑन करना है, थ्री डॉट्स पर क्लिक करना है, कैमरा फ्रेम रेट को जो है आपको फुल पे सेट करना होगा। ठीक है, कैमरा रेट, कैमरा फ्रेम को फुल पे सेट करें। उसके बाद दोस्तों आपको फ़िल्टर वगैरह ऐड करना है तो आप यहाँ से कर सकते हैं। ठीक है, कुछ आपके जो फोटो क्वालिटी है उसमें ब्यूटी आ जाएगा, फिल्टर्स आपको यहाँ पर मिल जाएगा। तो आप दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं किस तरह का आपको फ़िल्टर चाहिए वो आपको यहाँ पर मिल जाएगा। ठीक है, ब्यूटी आप सेट कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों आप एक बहुत ही अच्छा फोकस लेके यहाँ पर आप कैमरा को यूज़ कर पाओगे। उसके बाद कैमरा सेटिंग पर क्या है आइए देखते हैं। कुछ काम का चीज़ यहाँ पर मिल जाते हैं तो अच्छी बात है। तो दोस्तों ओपन करती यहाँ पर एक चीज़ दिख गया मुझे, ये मोड फोकस एंड शूट, इसको इनेबल करना ना भूलें। ठीक है, ये आपको बहुत मदद करेगा जब आप DSLR camera यहाँ पर सेटिंग कर रहे हैं, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर आपका जो फ़ोटो है उसको यहाँ पर फोकस भी किया जाएगा और शूट भी करेगा, ठीक है। तो बस ये सेटिंग आप यहाँ से इनेबल कर ले। उसके बाद दोस्तों जैसे जैसे मैंने कहा है उसको आप यूज़ कर लीजिए, ठीक है। यहाँ पर वीडियो को लंबा ना करते हुए मैं आपको सिंपल से समझा रहा हूँ। और दोस्तों अगर आप इस डिवाइस को यूज़ करते हैं, ठीक है, तो उसमें दोस्तों आपको बहुत ही क्लियरिटी मिल जाएगा कैमरा के अंदर पे, ठीक है। आप एक बार ट्राई करके देखिए, कैमरा क्वालिटी एकदम यहाँ पर दोस्तों परफेक्ट आपको मिलेगा। थोड़ा सा दोस्तों प्रैक्टिस करने के बाद आपको परफेक्ट शॉट मिल जाएगा आपकी कैमरा पर। पोर्ट्रेट मोड यूज़ करें अगर आपको जो है दोस्तों यहाँ पर डीएसएलआर के बैकग्राउंड जैसा चाहिए। अगर आपको दोस्तों नॉर्मल बैकग्राउंड चाहिए तो दोस्तों 48 मेगापिक्सल को भी आप यूज़ कर सकते हैं, इससे काफ़ी अच्छा क्वालिटी आपको मिल जाते हैं आपके फ़ोन पे, ठीक है। 48 megapixel ultra wide HD is on, यानी कि अल्ट्रा वाइड कैमरा एंगल से आप पूरा पिक्चर को क्लिक कर सकते हैं, ठीक है। तो आप ये भी यूज़ कर सकते हैं अगर आपको नॉर्मल पिक्चर क्लिक करना है, वो भी डीएसएलआर मोड पे। तो दोस्तों ये सेटिंग आपको मिल जाते हैं, इसको यूज़ करके देखिए, बहुत ही कमाल का सेटिंग है। तो इस प्रकार से दोस्तों आप धीरे-धीरे करके पूरा सेटिंग समझ जाओगे, सीख जाओगे और आपको शॉट अच्छे-अच्छे मिलना शुरू हो जाएगा आपके डिवाइस पर, ठीक है। तो आज के इस वीडियो पर बस इतना ही। कैमरा इंप्रूवमेंट के लिए आपको मोबाइल जो है उसको अपडेट करते रहना है, आपके जो सॉफ्टवेयर है उसको अपडेट करते रहना है, तो उससे आपका कैमरा पे जो है इम्प्रूव होता रहेगा। तो आज के इस वीडियो पर बस इतने ही। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें। Thanks for watching.